अगर आप भी अपनी जिंदगी को आसान बनाना चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए Brijkanya को।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, एलोवेरा एक प्राकृतिक जेल है जो सभी के लिए बहुत काम आता है। इतना काम आता है कि इसे इस्तेमाल करने से आप बड़े से बड़े रोगों से छुटकारा पा सकते हो। इसे कैसे लगाना है और कब लगाना है, कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना है, एलोवेरा खाने से तथा चेहरे पर लगाने से क्या फ़ायदा मिलता है, वो हम आपको बताएंगे। वीडियो में अंत तक बने रहना, खासकर ये वीडियो मर्दों के लिए बहुत ही खास होने वाली है। ये जेल लगाते ही हाथ पर रगड़ने के बाद सामने वाला बेहोश हो जाता है। बस वीडियो के अंत तक बने रहें, हम इसके बहुत सारे आपको फायदे बताने वाले हैं। दोस्तों, एलोवेरा का जो पौधा होता है वो सूखे में उगता है। सूखे में उगने के बाद में इसमें पानी का तत्व जो होता है वो बड़ी मात्रा में पाया जाता है। एलोवेरा के बारे में साफ-साफ ये कहा जाता है कि ये शारीरिक बीमारियों को ख़त्म कर देता है और रोगों को ठीक करने में सक्षम होता है। मनुष्य के शरीर में कभी-कभार ऐसे नशीले तत्व आ जाते हैं जो बड़ी समस्या बन जाते हैं। मतलब आपके शरीर में कब एक छोटा सा विष आ जाएगा, वो छोटे रोग से चालू होते हुए फिर बड़ा रोग बन जाएगा, जिसमें आपके लाखों करोड़ों रुपए चले जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। परंतु अगर आप लोग एलोवेरा के पौधे का सही से इस्तेमाल करते हैं, आप इन तरीकों के नशीली तत्वों को अपने शरीर से ख़त्म कर देते हैं। विज्ञान की भाषा में भी कहा गया है कि एलोवेरा एक डायमंड है, हीरा है, जिसका मतलब ये है कि इसमें आपका ज़्यादा पानी का खर्चा नहीं होता है, आपको इसकी ज़्यादा देखभाल नहीं करनी पड़ती है, परंतु इसके आयुर्वेदिक गुणों से आपको लाखों रुपए का फ़ायदा हो सकता है। दोस्तों, एक बात जान लीजिए, एक मनुष्य का जो शरीर होता है वो पांच तत्वों से निर्मित होता है। मतलब आपके शरीर में पांच तत्व मौजूद होते हैं, यानी कि पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश। ये सारे जो तत्व होते हैं वो इंसान के शरीर में मौजूद होते हैं, वहीं पर निवास करते हैं और आपके शरीर के संतुलन को बनाए रखते हैं। यदि आपके जीवन में आपका भाग्य साथ नहीं दे रहा है, आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ है, आप लोग परेशान हो चुके हैं, चिंतित रहते हैं, तो ये बात जान लीजिए कि आपका कोई ना कोई तत्व बिगड़ चुका है, आपकी जो कुंडलिनी शक्ति है वो ठीक से काम नहीं कर रही है। दोस्तों, कुंडलिनी शक्ति के बारे में जिस व्यक्ति ने भी जाना है वो अपने जीवन में कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखता है, यानी कि उसको भाग्य का साथ मिला है, उसके पास धन खींचा हुआ चला आता है। अब कुंडलिनी शक्ति के लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे, लेकिन सबसे पहले एक बात आप जान लीजिए, अगर आपको कोई परेशानी है, आपको दिक्कत है, कोई समस्या है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिए आपकी समस्या क्या है, ताकि अगर आपकी समस्या का समाधान हम बता सकेंगे तो आपको रिप्लाई कर देंगे। दोस्तों, और एलोवेरा का जो प्लांट है, इसके आयुर्वेदिक गुण जो होते हैं, अगर आप वो जान लेते हैं तो यकीन मानिए आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी, कभी भी कोई रोग नहीं होगा। और आयुर्वेदिक गुणों के अलावा अगर एलोवेरा पौधे के तांत्रिक गुण जान लेते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में कभी भी आपको धन की कमी नहीं होगी। दोस्तों, एक बात आप समझ लीजिए, आपके शरीर में जो पांच तत्व होते हैं उसमें कई तरह के चक्र होते हैं। चक्र की अगर गणना की जाए तो सात चक्र होते हैं। सात चक्र में एक चक्र होता है मणिपुर चक्र। मणिपुर चक्र जब भी आपका कमज़ोर हो जाता है तो यकीन मानिए दोस्तों, आपके जीवन में धन की कमी हो जाती है। आप लोग गरीबी, दरिद्रता की तरफ बढ़ते चले जाते हैं और मणिपुर चक्र का कमज़ोर होना आपके लिए बहुत खतरनाक होता है, बहुत अशुभ माना गया है। मणिपुर चक्र कमज़ोर होने से आयुर्वेद की भाषा में देखा जाए तो आपको हृदय की समस्या हो जाती है, मतलब हार्ट अटैक के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। आप लोग बहुत चिंतित रहते हैं, बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं। जो आपका मणिपुर चक्र होता है अगर वो बेकार हो जाता है तो यकीन मानिए आप लोग जीवन में कष्टों से घिरे रहेंगे। इसीलिए अगर आप लोग मणिपुर चक्र को ठीक करना चाहते हैं तो आपको कुंडलिनी शक्ति को सही करना होगा। इसके लिए हम आपको एक सरल सा उपाय बताने जा रहे हैं, इसे ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, आप एक बात जान लीजिए, एक व्यक्ति का जो दिमाग होता है वो ब्रह्मांड से जुड़ा होता है, यानी कोई व्यक्ति लगातार दुखी रहता है, चिंता में रहता है, परेशान रहता है तो उसके जीवन में चिंता बढ़ती चली जाएगी। और अगर कोई व्यक्ति भक्ति में रहता है, भगवान के लिए साधना करता है, भगवान को बहुत मानता है, अपने भगवान को अपना पूरा संसार मानता है, तो उसके जीवन में कभी भी परेशानी नहीं होगी। जैसा आप लोगों ने हिंदू पुराणों में भी पढ़ा होगा, भक्ति में ही शक्ति है। अगर कोई व्यक्ति की मनोकामना पूरी नहीं हो रही और वो भक्ति ठीक तरीके से करता है तो उसकी मनोकामना भी पूरी हो जाती है। आज आपको जो हम बताने जा रहे हैं वो एलोवेरा के उन गुणों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस गुणों के अंतर्गत आपकी मनोकामना पूरी हो सकती है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, एलोवेरा का जो पौधा होता है उसमें तीन या चार साल में एक बार जा करके फूल आता है। इस फूल की खासियत ये होती है कि एलोवेरा की जितनी ताकत होती है वो इस फूल के अंदर ही होती है। अगर आपके घर में एलोवेरा का पौधा लगा है, उसमें फूल आ गया है, तो यकीन मानिए आपके घर में बरकत आती है और उसको तो कोई भी नहीं रोक पाएगा। लेकिन इस फूल को बस आपको ठीक तरीके से इस्तेमाल करना होगा। इस फूल को बस आपको किसी भी तरीके से हासिल करना होगा। और अब हम आपको जो बताने जा रहे हैं वो आपको करना होगा। उसके बाद आपके जीवन में कभी भी आपको पैसों की कमी नहीं होगी। इसीलिए दोस्तों, सबसे पहले आप कमेंट बॉक्स में जय महालक्ष्मी लिख दीजिए, क्योंकि महालक्ष्मी जी जिसका भी आशीर्वाद दे देती हैं उसके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती। और अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन में धन आता रहे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, मान लीजिए आप लोग किसी भी तरीके से एलोवेरा का पौधा प्राप्त कर लेते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये करना है कि एलोवेरा का फूल लेकर आना है और इस फूल को ला करके आपको अपने घर पर शाम के वक्त एक माला लेकर बैठना है। माला को ग्यारह बार घुमाना है। ग्यारह बार घुमाने के बाद इस मंत्र का जाप करना है, ओम श्रीम श्रेया नमः। हम फिर से रिपीट कर रहे हैं, ओम श्रीम श्रेया नमः का ग्यारह बार आपको जाप करना है। ग्यारह बार माला घुमाने के बाद इक्वंजा बार करना है इसका जाप, वो भी माँ लक्ष्मी जी की मूर्ति के सामने, फोटो के सामने, और एलोवेरा के पौधे को रखना है। ये प्रक्रिया आपको सात दिन करनी है, मतलब शुक्रवार के दिन शुरू करनी है और शुक्रवार के दिन ही ख़त्म करनी है। और इस फूल को आपको सिर्फ एक लाल वस्त्र में रख देना है, उस पर थोड़ा सा सिंदूर छिड़क देना है और लाल वस्त्र को बांधकर अपनी अलमारी या तिजोरी में रख दीजिए, जहां पर आप लोग पैसे रखते हैं, सोना जेवरात रखते हैं। यकीन मानिए, अगर आपने इस मंत्र का जाप किया तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको मिलेगा और आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करेंगे। दोस्तों, आप मान लीजिए आपको पता चलता है कि आपका मणिपुर चक्र कमज़ोर हो चुका है और आप इसको बलवान करना चाहते हैं, सक्रिय करना चाहते हैं, तो आपको सिर्फ ये करना है कि आपको एलोवेरा का फूल प्राप्त करना है। एलोवेरा का फूल प्राप्त करने के बाद सोमवार को इस फूल को भगवान भोलेनाथ के सामने लेकर बैठना है और भगवान भोलेनाथ के सामने किसी भी माला को लेकर के एक सौ आठ बार आपको ओम नमः शिवाय का जाप करना है। अगर आप इतना कर देते हैं और इस फूल को एक लाल वस्त्र में बांध के अपने कमरे में कहीं भी रख देते हैं, कहीं भी मतलब जहां पर वो सेफ रहे, इसको रखने के बाद यकीन मानिए आपका मणिपुर चक्र बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। क्योंकि भगवान भोलेनाथ जो होते हैं वो अगर किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे देते हैं तो इसके जीवन में कष्ट कभी भी नहीं आता। आप लोगों का मणिपुर चक्र जो कमज़ोर हो चुका है वो मणिपुर चक्र बहुत मजबूत हो जाएगा। अब मान लीजिए आपका कोई व्यक्ति दुश्मन है, आपके बहुत समय से पीछे पड़ा हुआ है और वो आपको बर्बाद करना चाहता है। आप चाहते हैं कि बर्बादी से आप बच जाएं और कोई व्यक्ति आपके व्यापार को बर्बाद करना चाहता है तो इसमें एलोवेरा का जो पौधा है वो आपकी बहुत ही ज़्यादा काम आ सकता है।
आपको सिर्फ ये करना है कि एलोवेरा की एक दांतल एक इंच या दो इंच की तोड़ लेनी है। इतना करने के बाद आपको शनिवार के दिन ये करना है। शनिवार के दिन किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे चले जाइए, दिया जलाइए। शनिदेव जी का जो मंत्र होता है उसका आपको जाप करना है। वो आपको गूगल पर बड़े आराम से सर्च करने के बाद मिल जाएगा। इसका जो आपको डंठल तोड़ा है इसको ले जा करके बस आपको किसी भी पीपल के पेड़ के पास में गाड़ देना है और इतना करने के बाद आपका जो शत्रु आपके पीछे पड़ा होगा, जो आपका विनाश करना चाहता होगा, तो भगवान शनिदेव दंड स्वरूप उसका ही विनाश कर देते हैं। अब दोस्तों आप मान लीजिए आपके जीवन में धन की बहुत ज़्यादा कमी हो रही है और आप लोग कर्ज के लिए बहुत ही ज़्यादा माया जाल में फंसते जा रहे हैं, तो एक तो हमने आपको उपाय बता दिया कि माता लक्ष्मी के पास आप जा सकते हैं, परंतु आप लोग अगर आकस्मिक धन प्राप्त करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके जीवन में आपको आकस्मिक रुपया मिलता रहे, आप लोग कर्ज के माया जाल से छुट्टी पा जाएं, तो आपको सिर्फ ये करना है कि बृहस्पतिवार का दिन जो होता है भगवान विष्णु जी का दिन होता है। आपको सिर्फ और सिर्फ ये करना है कि एलोवेरा का पौधा अपने घर पर ले आइए। सिर्फ इतना अगर आप लोग कर लेते हैं बृहस्पतिवार के दिन आप लोग एलोवेरा का एक पौधा ले आते हैं अपने घर में और लगा देते हैं और आप लोग लगातार तक ग्यारह बृहस्पतिवार तक भगवान विष्णु जी की पूजा करते हैं। सिर्फ इतना सरल सा उपाय आपको करना है। एलोवेरा पौधे के सामने बैठकर भगवान विष्णु जी का जाप करते हैं, आप उनकी पूजा करते हैं तो यकीन मानिए ग्यारह बृहस्पतिवार के बाद आपको कहीं ना कहीं आकस्मिक धन मिलेगा। मान लीजिए आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको प्रमोशन मिल जाएगा, आप काला बाजारी कर रहे हैं आपको रुपया उसमें दुगना हो जाएगा। दोस्तों ये सारे जो भी उपाय हमने आपको बताए हैं ये सारे उपाय आपको वनस्पति ज्ञान में मिल जाएंगे, वास्तुशास्त्र की किताब में मिल जाएंगे, क्योंकि एलोवेरा का पौधा एक डायमंड माना गया है, एक हीरा माना गया है। वास्तु ज्ञान में, साइंस में भी इसको हीरा माना गया है। तो जितने भी हमने आपको उपाय बताए हैं ये आपके जीवन को बदल सकते हैं। तो आप भी चाहते हैं आपके जीवन में कभी भी आपको कष्ट देखने को ना मिले, आप लोग हमेशा धन से संपूर्ण रहें, तो एलोवेरा के इन उपायों को अपनाएं, अपने जीवन में बहुत ही खुशियां प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों यदि गंजे के सर पर एलोवेरा के जेल में यदि कोई अच्छा सा तेल मिलाकर मालिश की जाए तो बाल उगना शुरू हो जाते हैं। एलोवेरा हमारे लिए बहुत काम की चीज़ है। ये ना सिर्फ स्किन को सुंदर बनाता है बल्कि हमारे स्वास्थ्य के लिए भी वरदान है। इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं। इसके साथ ही एलोवेरा में पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट।
पाए जाते हैं, जो पॉलीफेनल्स नामक पदार्थों से जुड़े होते हैं। इससे ये हमारे शरीर के घावों को भरने और त्वचा की समस्याओं के इलाज में काफ़ी मदद करते हैं। तो चलिए अब जानते हैं मुंह के छालों में इलाज में मददगार। दोस्तों, एलोवेरा मुंह के छालों के इलाज में काम आता है। एलोवेरा जेल से न केवल मुंह के छालों का इलाज किया जा सकता है, बल्कि इससे छालों का दर्द भी कम हो जाता है। इसमें एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों के अलावा एलोवेरा अमीनो एसिड और B one, B two, B six और सी विटामिन त्वचा के लिए लाभदायक होते हैं। एलोवेरा का जूस मुंह के अंदर छालों में भी मददगार होता है। दोस्तों, एलोवेरा कब्ज के इलाज में भी मददगार होता है। इसमें लैक्टस एक चिपचिपा पीला अवशेष है जो गंभीर रूप के कब्ज को भी ठीक करता है। रात को सोने से पहले एक गिलास इसे पी सकते हैं, इससे आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। दोस्तों, एलोवेरा वज़न घटाने में भी मदद कर सकता है। खाने से पहले एलोवेरा जूस का सेवन करने से वज़न कम होता है। हर दिन एक चम्मच एलोवेरा के सेवन से डाइजेस्टिव सिस्टम सही हो जाता है। एलोवेरा में विटामिन बी की मौजूदगी शरीर में मौजूद फैट को एनर्जी में बदलने में मदद करती है और ये वज़न घटाने में सहायक होती है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।